STETHOSCOPE को साफ़ करना विशेष रूप से ज़रूरी है। STETHOSCOPE को साफ़ करने के लिए सबसे पहले इसकी ट्यूबिंग को ऊपर से नीचे की ओर 70 प्रतिशत अल्कोहल अथवा डिटर्जेंट से साफ़ करते हैं। फिर दूसरी रुई लेके उसी प्रकार ऊपर से नीचे ले जाते हुए पूरी ट्यूब को साफ़ करते हैं। ट्यूब साफ़ करने के बाद ईयरबड को लेकर 70 प्रतिशत आइसोप्रोपिल अल्कोहल में भिगोकर साफ़ करते हैं और दूसरी तरफ़ के लिए ईयरबड का दूसरा हिस्सा प्रयोग करके इसको साफ़ करते हैं। यहाँ पर मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब भी इसका ईयर पीस साफ़ करें तो ईयर पीस को निकाल लें और निकालने के बाद में यही प्रक्रिया आप पुनः ईयरबड को अल्कोहल में डुबोकर दोहराएँ और साथ में ही ये निकले हुए जो ईयर पीस हैं, इनको भी 70 प्रतिशत अल्कोहल से अंदर की तरफ़ डाल के साफ़ करें। डायाफ्राम वाला हिस्सा साफ़ करने के लिए डायाफ्राम को खोल लेंगे और बेल की तरफ़ की रबड़ को भी हटा देंगे। अब इसको भी 70 प्रतिशत अल्कोहल युक्त स्वाब से गोल गोल घुमाकर अंदर से बाहर ले जाते हुए साफ़ करेंगे। सामने का हिस्सा साफ़ करने के बाद इस स्वाब को डिस्कार्ड कर देंगे और अब जो बेल वाला हिस्सा है, इसको गोल गोल घुमाकर साफ़ करने के बाद में अब बीच का हिस्सा दूसरी रुई स्वाब लेकर साफ़ करेंगे। जब ये डायाफ्राम और बेल का हिस्सा 70 प्रतिशत अल्कोहल से साफ़ हो गया, तब सूखी रुई लेकर इस हिस्से को भली भांति सुखा देंगे और STETHOSCOPE को सूखने के लिए छोड़ देंगे। डायाफ्राम का जो गोल वाला बाहरी हिस्सा है, उसको भी अंदर से गोल गोल घुमाकर साफ़ करेंगे और दूसरी रुई से 70 प्रतिशत अल्कोहल लेकर बाहर के हिस्से को साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद एक सूखी रुई द्वारा इसको पोंछ देंगे और सूखने के लिए छोड़ देंगे। इसी विधि से बेल में लगने वाली रबड़ को भी साफ़ करेंगे। जब ये सारी बेल का डायाफ्राम और रबड़ सब सूख गई है तो इनको वापस STETHOSCOPE में लगा देंगे। STETHOSCOPE को दिन में दो बार अवश्य साफ़ करना चाहिए।